Hello students, welcome to Vidyakul. मैं हूं आपकी होस्ट, आपकी दोस्त प्रियंका। जल्दी से कनेक्ट हो जाइए आप सभी के सभी, जल्दी से कनेक्ट हो जाइए स्टूडेंट्स, आपकी क्लास लाइव हो चुकी है। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा इम्पोर्टेंट टॉपिक है, आपका इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं हमने जो डिस्कस किए हैं क्लास टेंथ के लिए, फुटप्रिंट विदाउट फीट, जो कि है आपका चैप्टर फाइव। यही आपकी बुक का भी नेम है और यही आपका चैप्टर है, फुटप्रिंट विदाउट फीट। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये आपके फुटप्रिंट विदाउट फीट, ये आपके देखिए यही वो सीन है जिसमें ग्रिफिन जो है वो भाग रहा होता है। ये सीन आपने अच्छे से पहचाना होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस पर। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, Why does Mrs. Hall find the scientist eccentric? Scientist eccentric. Mrs. Hall scientist को eccentric क्यों पाती है? मिसेस हॉल साइंटिस्ट को सेल्फ सेंटर्ड क्यों पाती है? Mrs. Hall found the scientist eccentric. Mrs. Hall scientist को एसेंट्रिक पाती है, यानी अपने में ही फोकस, यानी मतलबी, एसेंट्रिक यानी मतलबी पाती है। Because of his strange appearance, क्योंकि जो उसका जो अपीयरेंस था, उसका जो देखने का त, दिखने का तरीका था वो कैसा था, वो अजीब दिख रहा था, क्योंकि उसने नकली नोज भी ला के लगाया था, इस तरह की बैंडेज लगाई थी, तो वो उसके अपीयरेंस से, उसके दिखावट से, उसके पहनने के ढंग से। When she when she tried to be friendly with him, जब उसने कोशिश की कि वो उसके साथ फ्रेंडली हो, he rebuffed her, उसने उसे इग्नोर किया, by saying that he had come there for solitude. वो यहाँ पर क्यों आया है? सॉलिट्यूड यानी शांति के लिए, अकेलेपन के लिए, ठीक है, अकेले में टाइम, अकेलापन एंजॉय करना चाहता है वो, यहाँ अकेलेपन के लिए आया है। And did not wish to be disturbed in his work, और वो चाहता है कि कोई भी उसे उसके काम में डिस्टर्ब ना करे, कोई भी उसे उसके काम में डिस्टर्ब ना करे। चलिए स्टूडेंट चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जल्दी से आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Why was he wandering the streets? वो स्ट्रीट्स पर घूम क्यों रहा था? Why was he wandering the streets? Streets पर वेंडर क्यों कर रहा था? देखिए, though he was a brilliant scientist, वो एक ब्रिलियंट साइंटिस्ट था, he was a lawless person. हाँ, वो ब्रिलियंट साइंटिस्ट तो था, साइंटिस्ट तो काफी अच्छा था, लेकिन एक लोलेस पर्सन था, ऐसा आदमी जो कानून को नहीं मानता हो, लोलेस जो गैर कानूनी हो, लोलेस पर्सन यानी गैर कानूनी इंसान। तो वो एक ऐसा आदमी था जो एक गैर कानूनी इंसान था। हिज लैंडलॉर्ड डिसलाइक्ड हिम, उसका जो लैंडलॉर्ड यानी मकान मालिक, लैंडलॉर्ड यानी मकान मालिक, मकान मालिक, उसका जो मकान मालिक था वो उसे पसंद नहीं करता था। And wanted to evict Griffin, और ग्रिफिन से पीछा छुड़ाना चाहता था। In revenge he set fire to the house. अब उसने ग्रिफिन को निकाल दिया तो ग्रिफिन ने क्या किया, बदले में उसके घर में आग लगा दी। टू एस्केप ही रिमूव्ड, और बचने के लिए उसने क्या किया, अपने कपड़े जो है वो निकाल दिए, बिकमिंग इनविजिबल, क्योंकि कपड़े निकालने के बाद ही वो इनविजिबल होता था, इनविजिबल दिखता था। दस ही बिकेम होमलेस, और अब वो घर बिना घर के हो गया। And he was wandering the street of London, और इसी वजह से वो लंदन की गलियों में, लंदन की सड़कों पर घूम रहा था, वेंडर कर रहा था, भटक रहा था, वेंडर कर रहा था, भटक रहा था। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Next question, how did the invisible man become visible? Invisible man कैसे एक आदमी जो दिखाई नहीं दे रहा था वो विजिबल हो गया? How did the invisible man become visible? देखिए देखिए, चलिए सभी के सभी स्टूडेंट्स देखिए। The invisible man first become visible. Invisible man जो है पहले विजिबल हो गया। He slipped into a big London store, वो एक बड़े से लंदन स्टोर के अंदर सो गया था। फॉर कीपिंग वार्म, अपने आप को वार्म रखने के लिए। एंड ओवर स्लेप्ट देयर, और ज्यादा देर तक सोता रहा वहां पर। While wearing some clothes from taken from the store, store से कुछ जो क्लोथ्स लिए थे उन सभी क्लोथ्स को लेकर वो कुछ टाइम तक सोता रहा। Good evening to all of you. तो वो क्या करता रहा, सोता रहा। The clothes made him visible to the shop, ये जो क्लोथ्स थे वो क्या कर रहे थे, उसे विजिबल बना रहे थे शॉप असिस्टेंट को। When the shop open in the morning, जब शॉप को ओपन किया गया मॉर्निंग के अंदर, to escape from them he had to shed all his clothes to become invisible again. तो उसने क्या किया, क्या किया बच्चों, जो क्लोथ्स उसने जो पहन रखे थे वो उसे विजिबल बना रहे थे। अब वो भागने लगा शॉप से, तो उसने क्या किया, धीरे धीरे करके अपने सारे क्लोथ्स को निकालना शुरू किया, और जैसे ही उसने सारे क्लोथ्स निकाल दिए तो वो फिर से इनविजिबल हो गया, फिर से इनविजिबल हो गया, फिर से इनविजिबल हो गया। चलिए, आप सभी का गुड इवनिंग मैंने ले लिया है। अभी क्वेश्चंस पर ध्यान रखिए बच्चे, क्वेश्चंस पर ध्यान रखिए। Griffin was rather a lawless person, comment. Comment करें कि जो ग्रिफिन है वो क्या है, एक लोलेस पर्सन है। कमेंट करें कि ग्रिफिन जो है वो एक लोलेस पर्सन है। So I am waiting for your response. आपको कमेंट करना है, आपको बताना है कि ग्रिफिन जो है वो एक लोलेस पर्सन था, आपको ये बताना है। बताइए क्वेश्चन का आंसर आप लोग करिए। I am waiting for your response, जल्दी से आप लोग बताइए।
बताइए प्यारे बच्चों, बताइए। ग्रिफिन जो था एक लोलेस पर्सन था, इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए, Griffin was not bothered, Griffin was not bothered if he had harmed anybody in the fulfilment of what he wanted. Griffin को किसी बात का बोदरिंग नहीं थी। जैसे हम लोगों को क्या परेशानी हो जाती है ना किसी को हर्ट करके, तो ग्रिफिन को किसी तरह की परेशानी नहीं थी। अगर वो किसी को हर्ट कर देता है अपनी खुशियों को पूरा करने के लिए तो इट डजेंट अफेक्ट, इस चीज़ को वो अपने ऊपर नहीं लेता था, उसको कुछ भी बुरा नहीं लगता था, उसे फर्क नहीं पड़ता था। He set his landlord's house on fire, उसने अपने मकान मालिक का घर जला दिया था बिकॉज, क्योंकि the landlord try to make him leave, क्योंकि लैंडलॉर्ड ने उसे कोशिश की कि उसको निकाल दिया जाए, तो इसलिए उसने उसका घर जला दिया। देन हिज रॉबरीज, जो लूटपाट हुई at shops and later in the village indicate that he was a lawless person. फिर उसने रॉबरी की, शॉप के ऊपर चोरी या लूटे लूटपाट की, और बाद में भी विलेज में हमें पता चला कि वो क्या करता था, इस तरह की चीज़ें करता था जिससे कि वो गैर कानूनी थी। और हमें पता चलता है इसी इन सब इंसिडेंट से कि जो ग्रिफिन है, इंसिडेंट्स मतलब घटनाएं, इंसिडेंट्स यानी घटनाएं, तो इन्हीं सब घटनाओं से हमें पता चलता है जो ग्रिफिन था वो क्या था, एक लोलेस पर्सन था। When he encountered that the landlady of the inn, जब उसने एनकाउंटर किया, पहचाना लैंडलेडी को, he threw a chair at her, उसने उस पर एक चेयर फेंक दिया, एंड हर हस्बैंड, ठीक है, उस पर और उसके हस्बैंड पर क्या किया, चेयर को फेंक दिया था जब उसे पता चला कि वो पकड़ लिया गया है। The lawless person like Griffin, जो लोलेस ऐसे गैर कानूनी आदमी हैं ग्रिफिन की तरह, वो क्या करते हैं, never think about the safety and wellbeing of others, वो कभी भी दूसरों की सेफ्टी और वेलबींग के लिए नहीं सोचते हैं। They are only concerned about themselves, वो सिर्फ और सिर्फ अपने बारे में सोचते हैं, वो सिर्फ और सिर्फ अपने बारे में सोचते हैं। कोई बात नहीं, जिस भी बच्चे ने Footprints Without Feet का, जिस भी बच्चे ने ये इस लेसन को रीड नहीं किया है तो कोई बात नहीं, आपको क्वेश्चंस मैं एक्सप्लेन कर रही हूँ, आपको समझ आ जाएंगे। इसके अलावा जिस भी बच्चे ने स्टोरी को रीड नहीं किया है वो एक बार स्टोरी को रीड करेंगे एंड क्वेश्चंस को फिर से एक बार दोबारा से वीडियो को आप देखेंगे तो आपको सारे क्वेश्चन समझ आ जाएंगे, सारे क्वेश्चंस आपको समझ आ जाएंगे एंड आप एक बार से रिवाइज करें फिर आप क्वेश्चंस को देखें। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
Are there forces around us that are invisible? क्या हमारे आसपास ऐसे फोर्सेस हैं जो इनविजिबल हैं? एग्जाम्पल जैसे कि मैग्नेटिज्म, जैसे कि चुंबकीय तत्व गुण, जैसे कि gravitational force. Are there aspect of matter that invisible not to visible naked eye? क्या ऐसी भी चीजें हैं जो हमें इनविजिबल हैं और हमें अपनी नंगी आंखों से नहीं देख सकते? What would be the world be if you could see such forces और सच एस्पेक्ट्स ऑफ मैटर? क्या होता अगर आप इन सभी एस्पेक्ट्स को, इन सभी चीजों को देख पाते? तो देखिए आंसर करना है आपको। Magnetic forces and electrostatic forces are example of invisible force. ये सब के सब क्या है? चुंबकीय तत्व फोर्सेस, ये सब क्या है आपके एग्जाम्पल हैं किसके? इनविजिबल फोर्सेस के। The atoms and molecule in a matter, जो कि एटम और मॉलिक्यूल होते हैं एक मैटर के अंदर, आर सो स्मॉल, वो बहुत ही छोटे होते हैं, that they are not visible to the naked eye, उनको हम नंगी आंखों से नहीं देख सकते हैं। Similarly heat energy is invisible, इसी तरह हीट एनर्जी, हीट एनर्जी जो उष्मा देती है, गर्मी देती है, वो भी इनविजिबल होती है, उसे भी हम देख नहीं सकते हैं। Similarly sound is invisible to us, इसी तरह साउंड को हम नहीं देख पाते, सिर्फ सुन पा रहे हो आप। क्या जो मैं वर्ड्स बोल रही हूँ वो भी आपको ऐसे चलते हुए दिखाई देते तो आप कंफ्यूज हो जाते, अरे क्या हो रहा है, जैसे जैसे क्या हो रहा है, क्या हो रहा है भी आपको दिख रहा होता, बोला हुआ भी दिख रहा होता, तो आप सब क्या है कलर, आप कंफ्यूज हो जाते, चक्कर आने लगते। While the idea of seeing invisible things can be very exciting, ये जो आइडिया है इनविजिबल चीज़ों को देखने का, ये अपने आप में एक्साइटिंग तो है, बहुत उत्साहित तो है। Their visibility would to create too many problems, और इनकी विजिबिलिटी जो है वो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स, समस्याएं जो है वो क्रिएट कर सकती हैं। If we are able to see, अगर हम देख सकते all the sound around us, जितनी भी साउंड है हमारे चारों ओर, that would be too irritating for us, और ये हम सब के लिए क्या हो जाती, बहुत ज़्यादा इरिटेटिंग हो जाती, बहुत ज़्यादा ऐसी हो जाती जिसे हम, हम जो है, जिससे हम परेशान हो जाते, जिससे हम परेशान हो जाते। So question number five, question number five एक बार आप चाहें तो रिवाइज कर सकते हैं, खुद से रीड कर सकते हैं, फिर हम आगे बढ़ते हैं। एक बार के लिए रीड करें क्वेश्चन नंबर फाइव को, फिर आगे बढ़ते हैं।
एक बार के लिए रीड करें क्वेश्चन नंबर फाइव को। जैसे ही चैप्टर कंप्लीट हो जाता है आपको इसका वर्ड रिटन, ये हैंड रिटन नोट्स भी मिल जाएंगे, वर्ड मीनिंग्स भी। चलिए देखिए, चलते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपका, व्हाट मेक्स ग्लास और वाटर ट्रांसपेरेंट? क्या चीज ग्लास और वाटर को ट्रांसपेरेंट बनाती है? What is the scientific explanation of this? क्या एक साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन है इस चीज के लिए? क्या है साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन, किस तरह से आप इसे एक्सप्लेन कर सकते हैं, व्यक्त कर सकते हैं? डू यू थिंक, क्या आप सोचते हैं it would be scientifically possible for a man, कि एक इंसान के लिए ये पॉसिबल है कि टू बिकम इनविजिबल, कि वो इनविजिबल हो जाए और ट्रांसपेरेंट हो जाए, कि ग्लास की तरह हो जाए, बिल्कुल ग्लास में से देख सकते हैं ना, ट्रांसपेरेंट हो जाए। कीप इन माइंड, आपको माइंड में रखना है कि writer of a science fiction, जो राइटर होते हैं जो साइंस के फिक्शंस की आपने मूवीज देखी होगी ना, तरह तरह की मूवीज, उसमें इंसान भी इधर से उधर चला जाता है, आगे आने वाले फ्यूचर जनरेशन की डिफरेंट मूवीज, साइंस के फिक्शन की मूवी आती है ना, जिसमें साइंस को एडवांस दिखाया जाता है, have often turned out to be have often turned out to be prophetic in their imagination, कि वो अपने इमेजिनेशन के अंदर इतने अच्छे होते हैं कि वो तरह तरह की इमेजिनेशन करके साइंस फिक्शंस की मूवीज बनाते हैं। तो देखिए, the fact that light can pass through glass और वाटर, फैक्ट है, ये सच है कि जो लाइट जो है वो ग्लास और वाटर से पास हो जाती है, मेक्स देम ट्रांसपेरेंट, लाइट इनसे पास हो जाती है और इनको ये ट्रांसपेरेंट बना देती है। When the light fall on and off an object, जब एक लाइट जो है वो एक ऑब्जेक्ट पर पड़ती है, the reflection light, the reflected light from that object, जो रिफ्लेक्टेड लाइट होती है इस ऑब्जेक्ट से वो उसे विजिबल बनाती है। जब भी किसी ऑब्जेक्ट पे आप देखिए मुझ पर लाइट पड़ रही है, ठीक है, तो लाइट जैसे ही लाइट पड़ती है उस ऑब्जेक्ट से फिर रिफ्लेक्शन निकलने लगे तो वो उसे ट्रांसपेरेंट बनाती है। If some devices can made which can prevent reflection, अगर हम ऐसे डिवाइसेस बना दें जो रिफ्लेक्शन को रोक ले, रिफ्लेक्शन को रोक ले लाइट की फ्रॉम द ह्यूमन बॉडी। अब देखिए मेरे ऊपर लाइट पड़ रही है, मेरी बॉडी का भी अपना रिफ्लेक्शन है, जिससे क्या हो रहा है, मैं विजिबल हो रही हूँ। अगर मैं जो ये लाइट है उसको रिफ्लेक्ट होने से रोक लूँ तो मेरी ह्यूमन बॉडी जो है वो इनविजिबल हो जाएगी, जो ह्यूमन बॉडी है वो इनविजिबल हो जाएगी, ह्यूमन बॉडी जो है वो इनविजिबल हो जाएगी। अगर मेरी बॉडी पर जो रिफ्लेक्शन आ रहा है उसे अगर मैं रोक लूँ तो मेरी जो ह्यूमन बॉडी है वो भी इनविजिबल हो जाएगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Why were the two boys in London surprised and fascinated? Surprised and fascinated. जो दो लड़के थे लंदन के अंदर वो फैसिनेटेड क्यों थे? फैसिनेटेड क्यों थे? The two boys in London saw fresh muddy footprints. जो दो लड़के थे लंदन में उन्होंने क्या देखा था? फ्रेश मडी फुटप्रिंट्स देखे थे, ऐसे कीचड़ में पैर देखे थे जो कि आ रहे थे स्टेप्स की फॉर्म में। जैसे ही देखो यहाँ पर कीचड़ भरा है, ठीक है, कीचड़ भरा है, कीचड़ जिसमें पानी मिट्टी, जैसे ही वो चलता है तो उसके फुटप्रिंट्स आते हैं, उसके फुटप्रिंट्स इस तरह से आ जाते हैं। जैसे ही वो चलता है ऐसे चलेगा तो उसके फुटप्रिंट्स जो हैं वो कीचड़ में चलेगा कोई भी इंसान, ऐसे नंगे पैर चल रहा है कोई भी इंसान तो उसके फुटप्रिंट्स जो हैं वो आएँगे। तो उसके जो फुटप्रिंट्स थे वो बेयर फुट था, नंगे पैर था, आ रहे थे, ठीक है। और ऐसे जिसमें इंसान दिख नहीं रहा लेकिन उसके फुटप्रिंट्स दिख रहे हैं, किसकी वजह से? They were surprise and fascinated, इसीलिए वो क्या हो गए थे, सरप्राइज हो गए थे और फैसिनेटेड हो गए थे। फैसिनेटेड किसी चीज की तरफ अट्रैक्टेड, भौचकित रह जाना, वो रह गए थे क्योंकि उन्होंने पहली बार देखा था ऐसा कुछ जिसमें इंसान दिखाई नहीं दे रहा और उसके पैर जो है, फुटप्रिंट्स जो है वो कीचड़ में दिखाई दे रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अभी तक हम लार्ज क्वेश्चंस देख रहे थे, अभी हमारे थोड़े शॉर्ट क्वेश्चंस हैं। देखिए, What did Griffin do inside the store? Griffin जो है स्टोर के अंदर क्या कर रहा था? ग्रिफिन जो है स्टोर के अंदर क्या कर रहा था? तो Griffin broke open, Griffin broke open boxes, जो ओपन बॉक्सेस थे उनको तोड़ रहा था, ठीक है। और क्या कर रहा था, रैपर्स को भी ब्रोक कर रहा था और अपने आप को ड्रेस कर रहा था एक वार्म क्लोथ्स, जितने भी गर्म कपड़े थे सबसे अपने आप को पहन पहन के देख रहा था, पहने थे उसने। He ate and drank to his heart's content, ठीक है, और उसने खाया और पिया जो उसका दिल किया, हार्ट्स कंटेंट जो उसका दिल किया वो सब कुछ उसने खाया पिया। In the end he laid down on the pile of quilts to sleep, और लास्ट में वो थोड़े जो, जो भी वहां पर सामान रखा था वहां पर लेट कर वो सो गया, लास्ट में वो सो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, What did Griffin do in the shop of a theatrical company? Theatrical company, Griffin ने जो थिएट्रिकल कंपनी वाली शॉप थी, ड्रामा जो शॉप थी, ड्रामा जिसमें नाटक वगैरह के सामान मिलते हैं, जब भी आपको कोई नाटक करना हो, कहीं पर कोई शो करना हो, ड्रामा शो, तो वहां पर वो उसने क्या किया, वहां से उसने क्या क्या शॉपिंग की। देखिए, ही वोर बैंडेजेस, उसने बैंडेजेस पहन लिए राउंड हिज फोरहेड, अपनी फोरहेड के around, and put on dark glasses, और डार्क ग्लासेस, बड़े बड़े काले चश्मे, डार्क ग्लासेस पहन लिए। ए फॉल्स नोज, एक नकली नाक लगा ली थी उसने। Big bushy sides whiskers and a large hat, ठीक है, एक विस्कर और एक बड़ी सारी हैट लगा ली थी।
He attacked the shopkeeper from behind, वो पीछे से शॉपकीपर पर अटैक करता था and robbed him all of his money, ठीक है, और सारे पैसे के लिए वो क्या करता था, उन्हें रॉब कर लेता था, लूट लेता था, सभी के सभी रुपीस के लिए उनको लूट लेता था। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, What was the curious episode that took place in the clergyman's study? Curious episode क्या आया था? एक क्लर्गीमैन जब स्टडी कर रहा था, उसके स्टडी के अंदर एक क्यूरियस घटना जो है वो कौन सी आई थी? देखिए, वंस मॉर्निंग, वन मॉर्निंग, एक सुबह, the clergyman and his wife were awakened by the noise. जो क्लर्गीमैन था और उसकी जो वाइफ थी वो किससे, नॉइज से उठ गई थी। क्या कह रहे थे? नॉइज से उठ गए थे। They were shocked to find that their money had been stolen from the desk. और उन्हें ये देखकर बहुत शॉक हो गए कि वो देखकर बहुत शॉक हो गए कि मनी जो है वो डेस्क से उठा लिया गया है, मनी जो है डेस्क से उठा लिया गया है। जल्दी से एक बार क्वेश्चन को पढ़ें और रिवाइज करें। जल्दी से क्वेश्चन नंबर फोर्थ को पढ़ें और रिवाइज करें। देखिए मैं साइड हो जाती हूँ, जल्दी से रिवाइज करें क्वेश्चन नंबर फोर्थ को, जल्दी से रिवाइज करें। हाँ जी, जल्दी से रिवाइज करें। देखिए हो गया, डन। विस्कर्स, विस्कर्स जो लास्ट क्वेश्चन में विस्कर्स का मीनिंग आप देखिए, विस्कर्स पूछ रहे हैं बच्चे, विस्कर्स क्या होता है? देखिए विस्कर यानी मूछें, नकली मूछें लगा लेना, मूछें, विस्कर्स यानी मूछें। क्लर्गीमैन जो पादरी होते हैं या फिर कोई भी वहां पर जो भी देखभाल करते हैं, पादरी जो होते हैं। They were shocked to find that their money had been stolen from the desk. वो दोनों शॉक किस लिए रह गए थे? उन्हें, उन्होंने देखा कि जो उनके जो पैसे हैं वो डेस्क से उठा लिए गए हैं, डेस्क से उनके जो पैसे हैं वो उठा लिए गए हैं। नेक्स्ट चलिए, the landlord's wife was convinced, landlord की जो वाइफ थी वो कन्विंस हो गई थी that Griffin was an eccentric scientist. जो ग्रिफन है वो एक असेंट्रिक साइंटिस्ट है, सेल्फ सेंटर्ड है, सेल्फिश है। What made her think of Griffin in this terms? Griffin को ये क्या सोचने पर मजबूर कर देती है? क्या ये ग्रिफिन को सोचने पर मजबूर कर देती है? जल्दी से जल्दी से रीड करें इस क्वेश्चंस को एंड आंसर देखिए।
देखिए ग्रिफिन रिमेन्ड इंडोर्स, ग्रिफिन जो है वो इंडोर अपने में ही खोया रहता था, and did not mix up with others, और दूसरों के साथ ना वो मिलता जुलता नहीं था, दूसरों के साथ वो मिलता जुलता नहीं था, अपने में ही खोया रहता था। हिज हैबिट्स, उसकी जो आदतें, हैबिट्स यानी आदतें, उसकी जो आदतें थी वो स्ट्रेंज, स्ट्रेंज यानी अजनबी, या पर्सन की बात करें अजनबी या अजीब, आप क्या बोल सकते हैं अजीब। उसकी जो आदतें थी वो क्या थी, अजीब, फिर से वही अजीब आदतें थी। उसकी आदतें जो हैं वो क्या थी, अजीब थी। उसकी आदतें जो हैं वो अजीब थी। एंड हिज अपीयरेंस, अपीयरेंस मतलब उसका लुक, उसका वो दिखावा, वो कैसे दिख रहा था। एंड लुक वॉज फैंटास्टिक, ठीक है, वो फैंटेस्टिक दिख रहा था, अद्भुत दिख रहा था। All this things of Griffin made the landlady think, ये जितनी भी सारी चीजें हो रही थी तो इससे लैंडलेडी मकान मालकिन सोचने लगी that he was an eccentric scientist, कि वो अपने में ही खोए रहने वाला साइंटिस्ट है, जो अपने में ही बिजी रहता हो, सेल्फिश हो, अपने में ही सेल्फ सेंटर्ड, एसेंट्रिक यानी सेल्फ सेंटर्ड, जो अपने में ही बिजी हो, सेल्फ सेंटर्ड। चलिए चलिए चलते हैं। लुक यानी देखना, लुक यानी दिखावा, लुक वर्ब होती है तो वर्ब का मतलब होता है देखना। और यहाँ पर यू लुक्स गुड, अगर मैं बोल देती हूँ यू लुक्स गुड, तुम अच्छे दिख रहे हो, तुम अच्छे दिख रहे हो, तुम अच्छे दिख रहे हो। तो यहाँ पर था अपेयर, अपेयर यानी प्रतीत होना, आप कैसे दिख रहे हो, प्रतीत होना, कैसे दिख रहे हो आप। ओके, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, question 6। Griffin was rather a lawless person, जो ग्रिफिन थे वो एक लोलेस पर्सन थे। पिक आउट इंस्टेंसेस, कुछ इंस्टेंसेस को उठाइए, घटनाओं को उठाइए, कुछ इंस्टेंसेस को, which prove that he was a lawless, जो ये प्रूव कर दे कि ग्रिफिन जो है वो एक लोलेस इंसान है, गैर कानूनी इंसान है, जो ये प्रूव कर दे कि ग्रिफिन जो है वो एक गैर कानूनी इंसान है। He set fire to the house, उसने घर में आग लगा दी थी, which did not belong to him, जो घर उसका है भी नहीं। आप देखिए अपने घर में आप आग लगाइए, कुछ भी करें, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी। आप दूसरे के घर में आग लगा रहे हैं तो ये गलत कर रहे हैं, जो हाउस उसका था भी नहीं। He tools away clothes without paying for for them. अब उसने क्या किया, क्लोथ्स को, क्लोथ्स ले लिए वहां से और उनके पैसे भी नहीं दिए, तो ये भी उसने गलत किया। ही हिट ए शॉपकीपर, उसने एक शॉपकीपर को मारा एंड स्टोल हिज मनी, और उसके पैसे चुरा लिए। तो इन सब इंस्टेंसेस से पता चलता है, ये इंस्टेंसेस हमें उठाने थे जो लेसन में आए, इन सब घटनाओं से हमें पता चलता है कि ग्रिफिन कैसा इंसान था। ग्रिफिन एक लोलेस इंसान था, गैर कानूनी आदमी था। ग्रिफिन कैसा आदमी था? गैर कानूनी, लोलेस पर्सन। तो हम सबको लोलेस पर्सन कभी नहीं बनना है अपनी लाइफ में, हमेशा हमें लो का पालन करना है, लो को फॉलो करना है। What did the scientist do when he became furious? Furious यानी एंग्री होना, गुस्सा होना, एंग्री गुस्सा, ठीक है। साइंटिस्ट ने क्या किया जब वो गुस्सा हो गया था, जब उसे गुस्सा आ गया था, आग बबूला हो गया था। Why were the people in the bar horrified? जो लोग बार में बैठे थे वो हॉरिफाइड डर क्यों गए थे? हॉरिफाइड डर क्यों गए थे? व्हाट डरे हुए थे, ठीक है, डरे हुए थे। What happened to the constable? और कांस्टेबल को क्या हुआ था? What happened to the constable? जो कांस्टेबल था उसे क्या हुआ था? कांस्टेबल को क्या हुआ था? देखिए, the scientist took off, scientist ने took off his bandage, scientist ने अपनी बैंडेज को हटा दिया एंड स्पेक्टिकल्स को, एंड स्पेक्टिकल्स चश्मे को भी उतार दिया एंड बिकेम हेडलेस, और क्या हो गया? हेडलेस। अब बताइए, जब वो चश्मा उतार देगा, स्पेक्टिकल्स को उतार देगा, स्पेक्टिकल्स यानी चश्मे, अपने चश्मे, स्पेक्टिकल्स यानी चश्मे, चश्मे उतार देगा तो वो क्या हो जाएगा? हेडलेस हो जाएगा। The people in the bar were shocked, जो आदमी थे बार के अंदर वो शॉक हो गए। To see a headless man, एक हेडलेस आदमी को देखकर वो क्या हो गए? शॉक हो गए। Griffin hit the constable, Griffin ने क्या किया? कांस्टेबल को हिट किया, कांस्टेबल को मारा। कांस्टेबल जेफर्स नाम था, Jeffers hard and made him senseless, और उसको बेहोश कर दिया, ठीक है, उसे सेंसलेस कर दिया, बेहोश कर दिया, क्योंकि वो पागल हो गया कि ये किस तरह का इंसान है, कि, कि, कि इनविजिबल दिख रहा है, इसको मैं कैसे जो है अरेस्ट करूं। तो ये सारी चीजें किसने की? What did the scientist do when he became furious? वो गुस्सा हुआ तब उसने क्या क्या किया? Why were the people in the bar horrified? लोग वहां पर डरे हुए क्यों थे? And what happened to the constable? और कांस्टेबल को क्या हुआ था? कांस्टेबल को क्या हुआ था?
हेडलेस का मतलब है बिना सर के। हेडलेस का मतलब होता है बच्चे बिना सर के। सर नहीं था ना उसको, जैसे ही वो सारी चीजें उतार देगा तो उसे सर नहीं दिखाई देगा, उसका जो सर है वो नहीं दिखाई देगा, बिना सिर के उसे सिर नहीं दिखाई देगा। हेडलेस यानी बिना सिर के, जैसे ही वो अपना सब कुछ उतार देगा तो उसे जो है सिर नहीं दिखाई देगा किसी को भी उसका। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। How do you assess Griffin as a scientist? कैसे आप ग्रिफिन को एक साइंटिस्ट की तरह कैसे देखते हैं, कैसे समझते हैं? देखिए Griffin was a brilliant scientist. Griffin एक ब्रिलियंट यानी बहुत अच्छा, ब्रिलियंट यानी बहुत अच्छा। आप इसे इंग्लिश स्पीकिंग में भी यूज कर सकते हैं, इस वर्ड को बोल सकते हैं you are a brilliant performer, तुम एक बहुत अच्छे परफॉर्मर हो, you are a brilliant student. तो ब्रिलियंट का स्पेलिंग याद करें, brilliant. Griffin was a brilliant scientist, ये एक ब्रिलियंट साइंटिस्ट था। ही इन्वेंटेड सम ड्रग्स, उसने कुछ ड्रग्स इन्वेंट किए थे। And made himself as a invisible person, और अपने आप को एक इनविजिबल पर्सन बनाया था। But he misused his scientific discovery, लेकिन उसने अपनी जो साइंटिफिक डिस्कवरी थी उसको मिसयूज किया and became a lawless person. और क्या हुआ, एक लोलेस पर्सन बन गया, क्योंकि डिस्कवरी इतनी अच्छी डिस्कवरी थी, ये यूज हो सकती थी किसी भी चीज़ में, हम मिलिट्री में यूज कर सकते थे, हम अपने देश को पावर दे सकते थे, लेकिन उसने क्या किया, गलत तरह से यूज किया अपनी इसको पावर को। And Griffin was thus not a true scientist, इसीलिए वो एक सच्चा साइंटिस्ट नहीं था, सच्चा साइंटिस्ट नहीं था। चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Why did the landlord want to eject Griffin? Why did the landlord want to eject the Griffin? Landlord Griffin से छुटकारा क्यों पाना चाहते थे, उसे क्यों निकालना चाहते थे? Why did Griffin set fire in the house? ठीक है, और ग्रिफिन ने जो है घर में आग क्यों लगा दी थी, घर को आग में क्यों झोंक दिया था? देखिए, the landlord wanted to eject Griffin from his house. Landlord चाहती थी कि ग्रिफिन उसके घर से चला जाए। Because his activities were whimsical, क्योंकि जो उसकी एक्टिविटीज थी वो अजीबो गरीब थी, वो अच्छी नहीं थी। Griffin set the house on fire, Griffin ने घर को आग में लगा, फायर में झोंक दिया था। To take his revenge, revenge यानी बदला, रिवेंज यानी बदला, बदला लेने के लिए ग्रिफिन ने जो है घर को आग में झोंक दिया था। किसके घर को? लैंडलॉर्ड के घर को, किसमें? आग में झोंक दिया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Who was Mrs. Who was Mr. Jaffer? Mister Jaffer कौन थे? What was his surprise? और वो सरप्राइज कैसे रह गए थे? देखिए, Jaffer was a police constable. Jaffer एक पुलिस, जैफर्स कौन था? एक पुलिस कांस्टेबल था। His surprise was that, उसका सरप्राइज ये था, he ordered to arrest a lawless person, कि उसने एक लॉलेस इंसान को अरेस्ट करने के लिए बोल दिया था, who was totally invisible, जो कि टोटली क्या था, इनविजिबल था, दिखाई नहीं देता था। ऐसा इंसान को बेचारे को पकड़ के लेके आना था जो इंसान दिखता ही नहीं हो, जो इंसान दिखता ही नहीं हो। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, देखते हैं। Why was they surprised when they opened the room? वो सरप्राइज, शॉक क्यों रह गए जब उन्होंने रूम को ओपन किया? Both the clergyman and his wife were surprised. दोनों पादरी जो देखरेख करते थे वहां की और जो उसकी जो बीवी थी, दोनों ही सरप्राइज रह गए थे because the room was empty, क्योंकि जो रूम था वो क्या था, खाली था। They search everywhere, everywhere यानी हर जगह उन्होंने सर्च किया, बट कुडंट फाइंड एनीवन, लेकिन कोई नहीं मिला वहां पर। Yet the desk had been, जो डेस्क था हैड बीन ओपन, डेस्क को ओपन किया गया था, and the housekeeping money was missing, और जो घर के लिए जो रुपए रखे गए थे वो मिसिंग थे, घर के लिए जो रुपए रखे गए थे वो मिसिंग थे। क्वेश्चन नंबर 11 देखिए, एक बार रीड करें आप सब लोग, एक बार रीड करें, देखिए। चलिए, What did the scientist do when Mrs. Hall confronted him? जब मिसेस हॉल उनको कन्फ्रंट करती है तो साइंटिस्ट ने क्या किया? Mrs. Hall confronted the scientist, he threatened. जब मिसेस हॉल ने क्या किया, कन्फ्रंट किया। Confront, what is the meaning of confront? What is the meaning of confront? Can anyone tell me? देखिए, जब उसको सामने, आमने सामने उसकी बातें बताई गई, उससे पूछा गया, द साइंटिस्ट ही थ्रेटेंड हर, उसने उसे धमकाया, धमकी दी, एंड थ्री ऑफ हिज बैंडेजेस, और अपनी बैंडेजेस को निकाल के, क्योंकि जब वो पूछने लगी, कन्फ्रंट करने लगी कि ये ये चीजें, ये ऐसे कैसे हुआ, ऐसे कैसे हुआ, तो बोलता है you don't know me who I am, तुम मुझे नहीं जानती हो, मैं कौन हूँ। तो उसने क्या किया, धीरे धीरे अपनी बैंडेज निकाली, अपनी मूछें निकाली, अपने स्पेक्टिकल्स निकाल दिए, विस्कर्स यानी मूछें, अपने स्पेक्टिकल्स निकाले, and even the nose in a minute, और नोज को भी एक मिनट के अंदर सब कुछ निकाल दिया उसने।
The people were horrified, जो लोग थे वहां डर गए, to see the headless man, एक ऐसे आदमी को देखकर जिसका कि सर ही ना हो। लोग जो थे ऐसे आदमी को देखकर डर गए थे जिसका सर ही ना हो, जैसे कि आपने फर्स्ट में देखा था ना। चल गया आगे। How did Griffin escape? Griffin कैसे भाग गया था? Griffin began throwing off his bandages. Griffin जो है अपने बैंडेजेस जो है वो फेंकने लगा। विस्कर्स, अपनी मूछें भी उसने फेंक दी थी, स्पेक्टिकल्स भी फेंक दिए थे, एंड इवन द नोज, और चश्मा भी उसने निकाल के फेंक दिया था। Then he become even more invisible. फिर वो बहुत ज़्यादा ऐसा करने से इनविजिबल हो गया, सारी चीज़ों को फेंक के, सारे गारमेंट्स यानी कपड़े, जितने भी कपड़े पहन रखे थे सारी चीज़ों को वो एक के बाद एक के बाद फेंकने के बाद वो क्या हुआ गया था, गायब हो गया था। There followed a male and none knew where he was. ठीक है, अब लोग जो उसे फॉलो कर रहे थे, अब किसी को भी नहीं पता था वो इंसान अचानक से कहाँ चला गया, कहाँ गायब हो गया, क्योंकि कोई भी उसे देख ही नहीं सकता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, do you think Griffin's Griffin's discovery was any of use to humanity? क्या आप सोचते हो कि ग्रिफिन की डिस्कवरी जो है वो ह्यूमैनिटी के किसी काम आ सकी? नो, ग्रिफिन्स डिस्कवरी, ग्रिफिन की जो खोज थी, थ्रो रिमार्केबल, रिमार्केबल तो थी वो, एक ऐसी याद रखने वाली खोज तो थी, but was of no use to anyone except himself. वो सिर्फ उसके काम आई और किसी के कुछ भी काम नहीं आई। ही बिगेन रॉबिंग मनी, वो मनी लूटता था, एंड अदर थिंग्स, और चीजें लूटता था, एंड इवन असोल्टिंग पीपल, और लोगों को असोल्ट करता था, उनको हरास करता था। अगर इस तरह की डिस्कवरी वो गवर्नमेंट के सामने लाता, अच्छी चीजें करता, गवर्नमेंट उसे प्रेस करती, उस चीज को सराहना करती, उसे अच्छी सैलरी मिलती, और वो एक ऐसी लाइफ उसे जीने की जरूरत ही नहीं थी। उसे सब कुछ मिलता, मान सम्मान सब कुछ, अवार्ड सब कुछ मिलते, बट उसने गलत रास्ता चुना। आफ्टर ही बिकेम इनविजिबल, और उसके बाद बस वो इनविजिबल हो जाता था, लोगों को असोल्ट करता था, परेशान करता था, ह्यूमिलिएट करता था, यानी गालियां देना, ग्लोच करना, कुछ भी बोलना, और फिर उसके बाद वो जो है अपने आप को इनविजिबल कर लेता था। तो उसकी जो डिस्कवरी थी वो सिर्फ उसी के काम आई, किसी और के काम नहीं आई। हाँ जी, इसीलिए ग्रिफिन जो है वो अच्छा साइंटिस्ट नहीं था। चलिए, तो आज का आपका चैप्टर सारे के सारे क्वेश्चंस आपके हो गए हैं। किसी भी क्वेश्चन में आई होप कोई डाउट नहीं होगा आपको। तो आपका चैप्टर यहीं पर फिनिश होता है ग्रिफिन का, footprints without feet.
तो अभी हम देख लेते हैं हेडलेस मैन को हमारे फिर से कि कैसा हेडलेस मैन था। ये था आपका Griffin, a headless man, Griffin a headless man. Headless यानी बिना सर का आदमी, ए हेडलेस मैन, जो कि आपका कौन था? ग्रिफिन। इस चैप्टर के सारे क्वेश्चन आंसर्स हो गए हैं, हमने सारे क्वेश्चन आंसर्स को किया है। You have to learn these questions, आपको सारे के सारे क्वेश्चंस को लर्न करना है और अपनी नोटबुक में राइट कर करके देखना है। क्या करना है आपका एज ए स्टूडेंट, आपकी क्या ड्यूटी बनती है? आपकी ड्यूटी बनती है आप चैप्टर को रीड करें, उसके बाद क्वेश्चंस को रीड करें, समझें, उसके बाद उनको लिख लिख कर देखें, लिख लिख कर देखें। अपनी बुक लें, ओपन करें बुक को, क्वेश्चंस को देखें, एक बार क्वेश्चंस को देख लें, क्वेश्चंस को साथ साथ लिख लें और आंसर की जगह खाली छोड़ दें, आंसर की जगह खाली छोड़ दें एंड देन आंसर्स को राइट करें, एंड देन आंसर्स को राइट करें एंड देन उसके बाद क्या करेंगे, मैच योर आंसर्स, अपने आंसर्स को मैच करें कि आपने ठीक लिखा है या नहीं लिखा है। जो बच्चा पहले दिन से पढ़ाई करेगा वही लास्ट में विनर होता है। जो लास्ट टाइम पे विनर बनते हैं वो क्रैमिंग तो कर सकते हैं, लेकिन एक अच्छा मार्क्स, एक अच्छे स्टूडेंट्स नहीं बन सकते। अगर आपको टेंशन फ्री चाहिए कि एग्जाम टाइम में भी बिना स्ट्रेस फ्री होके, अदरवाइज बच्चे यहाँ भागते हैं, वो सेशन देख लें, ये कर लें, उन सबसे बचने के लिए आपको क्या करना है, you have to make a schedule. आपको एक स्केड्यूल, एक रूटीन बनाना है जिसमें आज से ही आप ये सब काम, अभी से ही जो जो चैप्टर होता जाए साथ के साथ आप ये सब काम करते रहे। अपने हैंड रिटन नोट्स जरूर बनाएं बच्चों, PDF के चक्कर में नहीं रहना, PDF के चक्कर में नहीं रहना। डिजिटल चीजें हो गई हैं, दैट इज गुड, बट जब तक आप खुद नहीं लिखोगे, जब तक आप खुद नहीं लिखोगे आपको चीजें काम में नहीं आएंगी। अपनी नोटबुक बनाइए लिटरेचर का, उसमें क्वेश्चन आंसर्स को नोट करें, रिवाइज करें, अच्छे से सारी चीजों को अभी से डील अप करके चलें। से एंड क्वेश्चंस के आंसर मैंने बहुत इजी लैंग्वेज में लिया है, तो आपको सेम ही क्वेश्चंस का आंसर लर्न करना है। अगर आपको लगता है कि आप इतने कैपेबल हो कि आपकी ग्रामर जो है वो ठीक होगी, आपको लगता है आप में इतनी क्षमता है कि आप अपने ग्रामर के वर्ड्स को ठीक लिखोगे, क्योंकि कंटेंट तो याद रखना पड़ेगा बच्चे। अब ग्रिफिन की स्टोरी है, ग्रिफिन यहाँ गया वहाँ गया, ग्रिफिन ने ये किया, कंटेंट तो आपको याद रखना पड़ेगा ना। कंटेंट हम अपनी तरफ से नहीं लिख सकते। कंटेंट जो क्वेश्चन, हाँ हाँ आप लैंग्वेज को थोड़ा सा मोल्ड कर सकते हैं, वो आपकी लैंग्वेज एबिलिटी पे डिपेंड करता है। अगर आपके लैंग्वेज से मीनिंग ही गलत निकल रहा है, जैसे कि हम लिखते हैं आई, जैसे मैं बोलती हूँ I am a teacher, I am a teacher. लेकिन इसके अलावा मैं इसी को इस तरह से लिख देती हूँ, I a teacher am, teacher am. इसका मतलब मैंने सब्जेक्ट वर्ब, सब्जेक्ट का वर्ब का यूज सही से नहीं किया, तो मेरे सेंटेंस का मीनिंग जो है वो गलत निकलेगा, मेरे सेंटेंस का मीनिंग जो है वो सही नहीं निकलेगा। और ऐसे केस में, ऐसे केस में मेरा जो मीनिंग है वो गलत हो गया और मुझे मार्क्स नहीं मिलेंगे। तो यू आपको क्या करना है, आपको लर्न करना है क्वेश्चंस को एंड देन राइट करना है, एंड देन राइट करना है। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए रिवाइज करें, मस्त रहें, खाएं पिएं, अच्छे से रहें और गर्मी से बच के रहें।